मिली जानकारी के अनुसार गाँव जटपुरा के जोगेंदर सिंग ने बताया कि वो गाजियाबाद में गाड की नौकरी करता है परिवार में पत्नी पुत्र और बहु है पुत्र गजियाबाद में एक स्कूल में गाड़ी चलाने का कार्य करता है मंगलवार की सुबह दोनों काम पर गए हुए थे सुबह आठ बजे पत्नी कमलेश पोतों को स्कूल छोड़ने के लिए चली गई थी बहु महक घर पर अकेली थी तभी दो युवक घर आकर पीने के लिए पानी मांगने लगे जैसे ही बहु घर के अंदर पहुची तो दोनों युवकों ने उसको घखका देकर नीचे गिरा दिया और चाकू दिखाकर कमरे में रखी अलमारी से सोने की अंगूठी, सोने की चेन सोने के कानों के कुंडल, दो जोड़ी पाजेब और 30,000 रुपे की नगदी लुट कर भाग गए मम्मी आठ बजे करीब गई थी, साथ बजने में 5 मिन थे और आठ बजने में तब दो जने आए घर पर भार, तो मुझे पूछा उन्होंने की घर में चाचा जी है, मैंने का नहीं अभी पापा नहीं है, आप बाद में आ जाना शाम को, फिर उसके बाद मम्मी के बारे में आठ ये नहीं मम्मी भी नहीं है, एक बाद बाद में पानी बहुत, गयाका अभी आध को बहा हो है तो मैंने कि बाद और यहा में आप वारे में पानी के लिए फिर भाह जाए है इं। भेंट में था फ़िल गये।, दो आश एक गये पुर दो पानी के लिए बाद गेट ख अफ्रों मेरे भात ने सुने मुझे धका दे दिया, मैं नीचे जमीन पे गिर गई। अपना चीनने की कोछिस करी तो उनों के मेरे मेरे मार अमिर को कोड़ा है। एपर मैं उन से बावु छीननी ती टो एक बार मेरे सर में जैसे लगी यूड भावु छीनने हैं फिर बात्रूं चुप गई अपने पर मैंने अपने हजबं को कॉल किया और सासुमा को कॉल किया उन्होंने ताइजी बुलाएं ने रहते हैं पिर उहा से आने के बाद अंधर तो क्या क्या नुक्सान हुआ क्या का लेगा गई थे सोने कि अंगूठी चैन पांच्छा जोड़ी पजेब थी हमारी टॉप्स थे कुंडल थे और कुछ कैश भी था बीस्तिस हजार कैश चला गया और और भी समान था जो मतलब गिंती में नहीं आ रहा जो हम रख देते हैं कुछ बहुत सबस्बांता है आपके अस्बेंड क्या करते हैं वह एक ड्राइवर है क्या नाम हमगा गोर्ग इसको लबागाद इसको नो बताना पूरेगा हो कि अगे कि अगे